नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज यादव, आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel Pankaj study centre में स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि भैया बोर्ड के एग्जाम में हम कॉपी कैसे लिखें कि बेहतर से बेहतर नंबर हम पा सकें। आपको पता होगा कि सब लोग साथ रहते हैं, यानी एक ही साथ रहते हैं, फिर भी वहाँ पे अकेला महसूस करता है, वो है सिर्फ एग्जाम हॉल। एग्जाम हॉल में आपके सभी साथ होंगे, इधर फ्रेंड होंगे या कोई वगैरह वगैरह भी होंगे, सब साथ में रहेगा, लेकिन आप वहाँ पे सिर्फ अकेला रहोगे। जी हाँ, मैं सही कहता हूँ। आप उससे पूछोगे, इससे पूछोगे, भाई कैसे लिखेंगे, ये बताओ वो बताओ, कोई नहीं वहाँ पे साथ देने वाला। दोस्ती बाहर में गई, ऐसे होता है वहाँ पे, ठीक है। तो खुद पे आपको कॉन्फिडेंस रखना पड़ेगा कि हमें कैसे लिखना है एग्जाम में, क्या करना है क्या नहीं करना है, खुद पे विश्वास करके सब कुछ करना है, समझ रहे हैं ना। तो इस वीडियो में मैं आपको बताता हूं कि Board Exam में हम कैसे बढ़िया से बढ़िया तरीके से हम लिखें ताकि एग्जामिनर जो है ना और खुश हो जाए और हमें अच्छा marks दे सके, ठीक है। तो आइए एक एक करके मैं बताता हूँ, लिख करके यहाँ पे बताऊंगा, क्योंकि बच्चे यहाँ पे टेंथ क्लास के बच्चे हैं, ज़्यादा मेच्योर तो नहीं रहते हैं, तो ऐसे में उनके माइंड में काफ़ी दिक्कत आती होगी कि सर जल्द से जल्द मुझे बता दीजिए लिख करके कि हम कैसे लिखें। ये हमारे पास क्वेश्चन पेपर है पिछले साल का, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास ये है आंसर शीट। आंसर शीट ऐसा नहीं मिलेगा, ये मेरे पास मेरे पास कॉपी है, मैं आपको लिख करके बताऊंगा कि कैसे आएगा क्वेश्चन, तो कैसे हम लिखेंगे। पहला डाउट आता है बच्चे के माइंड में कि क्या यार जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को भी लिख देंगे हूबहू और फिर फिर आंसर लिखना स्टार्ट करेंगे। तो ऐसे में यार क्या होगा ना, काफ़ी ज़्यादा समय जो है ना वो बर्बाद हो जाएगा, आपको पता होगा, ठीक है। एग्जाम जो होता है, एग्जाम हॉल में जब जाते हैं तो आपको 15 मिनट क्या होता है क्वेश्चन पेपर को पढ़ने का समय देता है। तो यार 15 मिनट बढ़िया से क्वेश्चन पूरा पढ़ करके ख़त्म कर दो, फिर उसके बाद क्या आएगा आपको आंसर शीट आएगा, है ना, उसमें आंसर अपना लिखना स्टार्ट करोगे। यहाँ पे आप देख सकते हो जो आपको समय देता है तीन घंटे पंद्रह मिनट देता है, ठीक है। तीन घंटे क्या देता है, पंद्रह मिनट देता है, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा जैसे कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो ओएमआर सीट में भरना पड़ता है, घिसना पड़ेगा गोल गोल, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की तो दूर की बात है, ये कंप्यूटराइज चेक होता है, ठीक है। अब बात करते हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन, जब आपको आता होगा तो हम कैसे लिखेंगे। तो यहाँ पे हम ले लेते हैं, मान लो कि आपको स्क्रीन पे शो होगा, ठीक है, मैं जब ढूंढ लूँगा तो ओके, यहाँ पे देख लेते हैं। चलिए हम आ चुके हैं यहाँ पे सेक्शन बी में, यानी खंड ब में। यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्न है, ठीक है, और इसको सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करेंगे, बहुत सिंपल सी बात है। मान लो कि यहाँ पे जितने भी सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, यहाँ पे मैं आपको पढ़ देता हूँ कि प्रश्न संख्या एक से तीस तक लघु उत्तरीय है, इनमें से किन्हीं पंद्रह प्रश्नों के उत्तर दे, प्रत्येक प्रश्न के लिए दो अंक निर्धारित हैं। मतलब आपको तीस प्रश्न है, उसमें से आपको पंद्रह प्रश्न का मात्र उत्तर देना है।
तो आप सोचो कि भैया किसका उत्तर देना है, तो मैं आपको बता देता हूं यहाँ पे। तो हम आ चुके हैं लघु उत्तरीय प्रश्न में, ठीक है। यहाँ पे दिया गया कि प्रश्न संख्या 1 से 30 तक लघु उत्तरीय हैं, इनमें से किन्हीं 15 प्रश्न के उत्तर दे, प्रत्येक प्रश्न के लिए 2 अंक निर्धारित है। कहने का मतलब इसमें जो खंड ब है, सेक्शन बी में टोटल आपको 30 प्रश्न दिए गए हैं, ठीक है। अब 30 प्रश्न में से जो आपको आता है उसी का पहले आपको उत्तर दे देना है। तो इसमें से चूज कर लेना कि कौन-कौन हमको आता है, ठीक है। तो ये सब सॉल्व करने से पहले आपको लिख देना है, अ, क्वेश्चन पेपर पे, सॉरी आंसर शीट पे कि खंड ब यानी सेक्शन बी, ये तो सबसे पहले आपको लिख देना है। तो आइए हम, अ, आंसर शीट पे पहले हम लिख देते हैं। तो जैसा कि हमने देखा यहाँ पे मैंने लिखा कि खंड ब सेक्शन बी, ये आपको लिख देना है। अब रही बात कि इसमें से जो क्वेश्चन मान लेते हैं कि पहला क्वेश्चन नहीं आता है, दूसरा क्वेश्चन नहीं आता, तीसरा क्वेश्चन आता है, तो पहले तीसरा क्वेश्चन का उत्तर दे देना, उसको छोड़ देना, ठीक है। ऐसे करना है। मान लो कि ये सारे के सारे क्वेश्चन नहीं आए, ये भी पूरा क्वेश्चन नहीं आया, आपको मान लेते हैं कि ये क्वेश्चन आता है या फिर तो जो आता ये सो को आता है तो इसको सॉल्व करेंगे। तो भैया मान लो कि सपोज कि आपको ये आता है या हमको ये आता है क्वेश्चन नंबर 13, अब हमें क्वेश्चन नंबर 13 का उत्तर देना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे उत्तर नंबर दो तेरह, उत्तर नंबर 13 क्या लिखेंगे, उत्तर नंबर 13, ठीक है, यानी 13 का उत्तर हम दे रहे हैं, ओके। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या कहता है कि ये है हमारे पास कि यदि द्विघात समीकरण सेवन वाई स्क्वायर प्लस के के वाई माइनस के थ्री बराबर जीरो का एक हल दो बट्टा तीन है तो के का मान ज्ञात करना। अब इसमें के का मान ज्ञात करना है 13 का, तो यहाँ पे लिख देना भाई सॉल्यूशन, या फिर यहाँ पे लिख सकते हो हल, इस तरीके से हल, ठीक है। याद रखना अगर आपके, अ, पे क्वेश्चन आंसर शीट पे चौथाई नहीं छोड़ा रहेगा तो छोड़ देना, जैसे ये छोड़ा हुआ है, ठीक है, सब काम चौथाई के अंदर ही करना है। तो हल यहाँ पे लिख देना और हल कर देना है, तो कुछ इस तरीके से हल करना है। तो यहाँ पे देखो मैंने हल कर दिया, ये हमारे पास आंसर आ चुका है, ठीक है। तो उत्तर नंबर 13 का आंसर ये आया। अब मान लो कि यहाँ पे ये 13 तो मैंने सॉल्व कर दिया, हो सकता है 13 के बाद 14 भी आता होगा, तो हम 14 का सॉल्व करेंगे। तो हम क्या फिर लिखेंगे, वही बात, उत्तर क्या लिखेंगे, उत्तर नंबर क्या 14, ठीक है, मैंने 14 लिखा, थोड़ा सा हाईलाइट कर देंगे, ओके। और यहाँ से हम फिर उत्तर नंबर 14 का फिर हम क्या करेंगे, हल लिखेंगे और इसी तरीके से सॉल्व कर देंगे। देखो यहाँ पे क्वेश्चन क्या कहता है कि द्विघात समीकरण इतना के मूलों की प्रकृति ज्ञात करें, तो मूलों की प्रकृति ज्ञात करना है, डी बराबर ज्ञात करके लिख दोगे, ठीक है, यानी डी बराबर डायरेक्ट निकालोगे, है ना, डी बराबर बी स्क्वायर माइनस के फोर ए सी। अब इसी पे मान पुट कर देना, ये हमारे पास ए होगा, ये बी और ये सी निकाल लोगे, ठीक है। तो इसी तरीके से सबको सॉल्यूशन करना है, ठीक है। और इतना सब करने के बाद अब यहाँ पे माइंड में एक ये सवाल आता है कि भैया मान लो कि आपको यहाँ पे जैसे लाइन से ग्यारहवां क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है, ये डाउट सबके माइंड में आता है। मान लो कि ग्यारहवां क्वेश्चन आ रहा है, ग्यारहवां के बाद बारहवां भी क्वेश्चन आ रहा है और तेरहवां तेरहवां भी क्वेश्चन आ रहा है। तो मान लो कि यहाँ पे अगर ग्यारहवां क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है, तो ग्यारह क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। अब ये नहीं कि बारह भी आ रहा है तेरह भी आ रहा है, अब बारह से आसान तेरह लग रहा है तो हम तेरह को पहले सॉल्व कर लेंगे। ऐसा नहीं, मिक्स नहीं करना है, स्टेप बाय स्टेप चलना है कि अगर ग्यारह के बाद जो आए वही लिखना है। ये नहीं कि ग्यारह के बाद बारह भी आ रहा है और पंद्रह भी आ रहा है तो पहले पंद्रह ही सॉल्व कर लेंगे, ऐसा नहीं, स्टेप बाय स्टेप। होता क्या है कि तेरह भी आता है और चौदह भी आता है, ठीक है, आपको मान लो कि आता है। अब कहीं आपको माइंड में ये आएगा कि यार ये ना तेरह तो बना तो लूँगा लेकिन ये हार्ड है, इसको बनाने में लेट लगेगा, इसकी वजह से आप कर दोगे चौदह बना लोगे क्योंकि चौदह आपको आसान लगेगा। तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, लाइन बाय लाइन चलना है, जो पहले आएगा उसको बनाना है, उसके बाद जो आएगा फिर उसको बनाना है, तरप्पा नहीं मारना, इधर से उधर नहीं भटकना है, ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ओके। तो भैया आपने देख लिया कि किस तरह से कॉपी हमें लिखना है, ठीक है, इसी तरीके से अच्छे से आपको लिखना है जैसे मैंने आपको बताया, ओके। किसी भी प्रकार का नंबर आपका नहीं कटेगा। और ध्यान देने वाली बात यह है कि ज़्यादा जैसे क्वेश्चन गलती हो गया तो ये नहीं कि घीसने मत लगना, सोचे क्रॉस कर देना उसको छोड़ देना, ठीक है, ये नहीं कि पन्ना फाड़ देना, ऐसा कुछ मत करना, ओके। और बढ़िया से लिखना, और बिल्कुल आपको एग्जाम हॉल में जाने के बाद घबराना बिल्कुल नहीं है, ठीक है, क्योंकि यार एग्जाम का नाम सुनते ही बच्चे के अंदर क्या होता है, डर पैदा हो जाता है, तो वो डर को दूर कर देना है। ये समझना कि हमारा कोचिंग क्लास चल रहा है, है ना, हम जा रहे हैं, क्योंकि डर इसलिए बैठ जाता है कि वहाँ पे लड़के लोग भी नए नए रहते हैं, है कि नहीं, और प्लस में रूम हॉल ये सब जगह उगह सब चेंज रहता है, सब नया नया रहता है, जिसकी वजह से यार एग्ज़ाम बच्चे के मन में क्या होता है, आ, मतलब शंका पैदा हो जाता है, डर पैदा हो जाता है। तो ये सब सारे कंफ्यूजन वगैरह सबको दूर कर देना है, समझ गया ना। तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।